दोस्तों STUDY91 में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आप सभी के समक्ष मैं लेकर हाजिर हूं 8 अप्रैल के सबसे महत्वपूर्ण Current Affairs के प्रश्नों को। चलिए देखते हैं दोस्तों कि कौन-कौन से प्रश्न हमारे लिए इंपॉर्टेंट है जो कि यहाँ पर दिए गए हैं। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, STUDY91 की टीम की तरफ से किताबें भी लॉन्च की गई हैं, जिसमें लेखपाल परीक्षा के लिए दोस्तों 4 सेट ये किताबों का है दोस्तों, जिसे लॉन्च किया गया है हमारे, अ, वेबसाइट पर, एप्लीकेशन पर। साथ ही साथ दोस्तों इन किताबों को आप मार्केट से भी परचेज कर सकते हैं। आपके नियर बाई कोई भी बुक स्टॉल हो वहां जाकर आप बात कीजिए, वहां पर ये किताबें आपको, अ, जो है मिल जाएंगी। ठीक है, ये दोस्तों 4 सीरीज है टोटल यहाँ पर लेखपाल की। ठीक है, इसके अलावा वीडियो परीक्षा के लिए भी दोस्तों किताबें आ चुकी हैं। ये वीडियो परीक्षा की किताबें हैं और बाई वन गेट वन का ऑफर चल रहा है दोस्तों, यानी एक पर एक किताब पर एक किताब आपको फ्री दी जा रही है। ठीक है, एक किताब पर एक किताब फ्री दी जा रही है। ये भी आपको ऑनलाइन अवेलेबल है। इसके अलावा आप इसे मार्केट से भी परचेज कर सकते हैं। इसके अलावा कोई दिक्कत है तो ये हमारे हेल्पलाइन नंबर है, इन पर आप कॉल कर सकते हैं। एक बात और याद रखिएगा, किताबों को घर पहुंचाने के लिए आपसे किसी भी तरह के डिलीवरी चार्ज नहीं लिए जा रहे दोस्तों, कोई शिपिंग चार्ज नहीं है, मुफ्त में किताबें आपके घर तक पहुंचाई जा रही हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। साथ ही साथ हमारी टीम के द्वारा कई सारे ऑनलाइन कोर्स भी चलाए जा रहे हैं। अगर आप किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं जो कि यहां पर दिया गया है तो आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इंपॉर्टेंट प्रश्न को जो कि आज हमें पढ़ने हैं। पहला सवाल है, हाल ही में किस राज्य में गणगौर उत्सव मनाया गया? कौन सा उत्सव दोस्तों? गणगौर उत्सव दोस्तों कहाँ मनाया गया ये आपको बताना है, तो याद रखिएगा। अच्छा, इसका नाम गणगौर क्यों पड़ा? तो याद रखिए गणगौर उत्सव में माता गौरी की पूजा की जाती है। किसकी? याद रखिएगा, माता गौरी की पूजा की जाती है और इसीलिए इसका नाम क्या है? गणगौर उत्सव है। ठीक है, माता गौरी की यहाँ पर पूजा की जाती है, एक तो याद रखिएगा। साथ ही दोस्तों इस पूजा को खास करके ऐसी महिलाएं करती हैं जो कुंवारी होती हैं या जिनको अच्छे पति की तलाश होती है, ऐसी महिलाएं, ठीक है, ये, अ, गणगौर उत्सव में भाग लेती हैं और पूजा करती हैं माता गौरी की। अच्छा, ये त्यौहार मनाया क्या गया? तो अभी तो दोस्तों रिसेंट में त्यौहार राजस्थान में मनाया गया, बट इसके अलावा ये त्यौहार जो है ये मध्य प्रदेश में भी मनाया जाता है उत्सव। ये उत्सव आपके महाराष्ट्र के कुछ क्षेत्रों में भी मनाया जाता है और इसके अलावा दोस्तों राजस्थान से कुछ लोग जाकर के पश्चिम बंगाल में बस गए हैं, तो कई बार दोस्तों पश्चिम बंगाल में भी ये गणगौर उत्सव मनाया जाता है। तो याद रखेगा ये चारों, अ, जो प्रदेश हैं इनका नाम याद रखेगा। वैसे मूल रूप से कहां मनाया जाता है? तो राजस्थान में मनाया जाता है। याद रखेगा माता गौरी की पूजा होती है और खास करके जो कुंवारी महिलाएं होती हैं, जो शादी में अच्छे पति की तलाश करती हैं, उनके द्वारा दोस्तों यहाँ पर पूजा पाठ किया जाता है। बाकी की चीजें यहाँ पर दिया गया, आप चाहें तो ये पढ़ सकते हैं। चलिए मैं आपको आगे ले चलता हूं दोस्तों और कला एवं संस्कृति से संबंधित कुछ अच्छे सवाल बताता हूं जो सवाल आपसे आपकी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। ठीक है, पहला सवाल क्या है कि गणगौर उत्सव कहां मनाया गया? तो याद रखिएगा ये तो राजस्थान में मनाया गया। दोस्तों इसके पहले हम लोगों ने पढ़ा था कि जीएसआई, ठीक है, जीएसआई ने किन नए भूवैज्ञानिक विरासत स्थलों की पहचान की है? तो अभी दो भू विरासत स्थलों की पहचान जीएसआई के द्वारा किया गया है, जिसका पहला नाम क्या दोस्तों? शिवालिक जीवाश्म उद्यान, और दूसरा है दोस्तों बक्सा। क्या नाम है? बक्सा फॉर्मेशन चूना पत्थर। याद रखेगा दोस्तों, दोनों इंपॉर्टेंट है। यहां पर जो शिवालिक जीवाश्म उद्यान है दोस्तों, ये कहां पर है? आपको पता है शिवालिक जो है हिमाचल प्रदेश, याद रखेगा, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। कर हाल ही में किसे यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल के रूप में चुना गया है? विश्व धरोहर स्थल के रूप में किसे चुना गया? तो मेघालय में दोस्तों लिविंग रूट ब्रिज है, ठीक है, जो पेड़ों के जड़ों से दोस्तों ब्रिजों का निर्माण हुआ है। और याद रखेगा, आज से नहीं, आज से 500 साल पहले से ऐसा होता चला आ रहा है दोस्तों। वहां के जो आदिवासी समुदाय के लोग हैं, खास करके गारो और खासी वाले जो लोग हैं दोस्तों, उनके द्वारा यह लिविंग रूट ब्रिज बनाया जाता है। आगे देखिए, हाल ही में ईशान मंथन नाम की तीन दिवसीय उत्तर पूर्व उत्सव का उद्घाटन कहां पे किया गया? तो इसका उद्घाटन नई दिल्ली में हुआ, जहां पर इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र दोस्तों, वहां पर इसका उद्घाटन हुआ। जनजातीय संस्कृति और व्यंजनों की भावना के उत्सव को ध्यान में रखते हुए आदि बाजार का आयोजन कहां पे किया गया दोस्तों? आदि बाजार का आयोजन इस बार किया गया दोस्तों गुजरात के केवड़िया नामक स्थान पे। ये केवड़िया वही स्थान है दोस्तों। अच्छा, अभी केवड़िया रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर दोस्तों एकता नगर रेलवे स्टेशन कर दिया गया, याद रखेगा। ये वही स्थान है जहां पर वल्लभ भाई पटेल की सबसे ऊंची मूर्ति है, जिसे आप स्टैचू ऑफ यूनिटी के नाम से जानते हैं, उसे भी याद रखेगा। हाल ही में किस राज्य में भगोरिया उत्सव मनाया गया? तो याद रखेगा ये उत्सव आपके मध्य प्रदेश में मनाया गया। और मध्य प्रदेश में जो अगरिया जनजाति, भील जनजाति, सहरिया जनजाति रहती हैं, उनके द्वारा यह उत्सव मनाया जाता है। किस मंत्रालय द्वारा अखिल भारतीय कार्यक्रम झरोखा का आयोजन किया गया? तो झरोखा कार्यक्रम दोस्तों ये दो मंत्रालय ने मिलकर आयोजन किया था। पहला था संस्कृति मंत्रालय और दूसरा था कपड़ा मंत्रालय। बहुत ऐसे लोग हैं जो कंफ्यूज हो जाएंगे कि यार झरोखा जो है ये कपड़ा मंत्रालय कैसे शुरू किया है, तो कोई भी शुरू कर सकता है, इसमें कोई बड़ी बात थोड़े, लेकिन आप जरूरत से ज्यादा दिमाग मत खर्च करिएगा, अन्यथा परीक्षा में गलत करके आएंगे। खजुराहो नृत्य महोत्सव दोस्तों किस राज्य में आयोजित किया गया? तो खजुराहो का मंदिर है कहां पर बताइए? मध्य प्रदेश में। तो जाहिर सी बात है इस नृत्य महोत्सव का आयोजन कहां हुआ होगा? मध्य प्रदेश में हुआ। आगे देखिए, भारत सरकार ने किस राज्य के मेदाराम जतारा महोत्सव के लिए दो दशमलव दो छह करोड़ रुपए आवंटित किए दोस्तों? तो मेदाराम जतारा महोत्सव मनाया जाता है तेलंगाना राज्य में। कहां पर? तेलंगाना राज्य में। तो इसे भी याद रखिएगा, ये भी आपके लिए अच्छा सवाल है। तो आर्ट एंड कल्चर से जुड़े दोस्तों ये सभी सवाल हाल फिलहाल की क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था और आपके लिए रिवीजन इसलिए जरूरी है कि चीजें आपको याद रहें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले सवाल पर। सही जोड़े का मिलान करना है, चलिए मिलान कर देते हैं। करा है कि डिकोडिंग इंडियन बाबूडोम, ये दोस्तों किताब का नाम आपको, आपको बताना है कि किताब लिखा किसने है। अगला है दोस्तों बिरसा मुंडा, जनजाति नायक बिरसा मुंडा दो की झारखंड के रहने वाले थे दोस्तों, मुंडा जनजाति से बिलोंग करते हैं और आजादी के लिए दोस्तों इन्होंने बड़ी लंबी लड़ाई लड़ी है, ठीक है। तो आप इनके बारे में जानते होंगे। क्वीन ऑफ फायर दोस्तों हाल फिलहाल हम लोगों ने पढ़ा था। तो क्वीन ऑफ फायर जो किताब है दोस्तों इसे किसने लिखा था? याद रखेगा था, इसे लिखा था देविका रंगाचारी ने। किससे लिखा था? देविका रंगाचारी द्वारा लिखा गया था। डिकोडिंग इंडियन बाबूडम दोस्तों जो है ये लिखा किसके द्वारा गया है? याद रखेगा ये लिखा गया है अश्वनी श्रीवास्तव जी के द्वारा। किसके द्वारा? अश्वनी श्रीवास्तव जी के द्वारा। और बिरसा मुंडा के ऊपर जो किताब आई है प्रोफेसर अशोक चक्रवाल जी के द्वारा लिखा गया। तो यहाँ पे जो आपका उत्तर बनेगा दोस्तों क्या बनेगा? बनेगा सी बी ए। क्या बनेगा दोस्तों? सी बी ए बनेगा, याद रखिए, और ये आपका सही जवाब हो जाएगा। अच्छा, ये जो अश्वनी श्रीवास्तव जी द्वारा किताब लिखा गया, इस किताब में लिखा क्या गया है, बड़ी बात यह भी है ना। तो याद रखिए भारत के तानाशाही राज व्यवस्था के बारे में दोस्तों इस किताब में बताया गया, जो कि अश्वनी श्रीवास्तव जी के द्वारा लिखा गया। और किताब का नाम क्या दोस्तों? डिकोडिंग इंडियन बाबूडोम। ठीक है, ये किसके बारे में बताया गया दोस्तों? जो तानाशाही राज व्यवस्था थी उसके बारे में बताया गया। और जो बिरसा मुंडा के ऊपर दोस्तों किताब लिखा गया, याद रखेगा उस किताब का विमोचन किसके द्वारा किया गया? तो वर्तमान में हमारे शिक्षा मंत्री और कौशल विकास मंत्री का नाम क्या है? धर्मेंद्र प्रधान है। ये उन्हीं के द्वारा दोस्तों इस किताब का विमोचन किया गया, जिसे लिखा है चक्रवाल साहब ने, प्रोफेसर अशोक चक्रवाल साहब ने लिखा है। अच्छा, अशोक चक्रवाल है कौन? चक्रवाल जी याद रखिएगा एक कुलपति हैं एक विश्वविद्यालय के। आपने नाम सुना होगा गुरु घासीदास विश्वविद्यालय, ये उड़ीसा में दोस्तों, सॉरी छत्तीसगढ़ में है गुरु घासीदास विश्वविद्यालय। ये वहां के क्या हैं? कुलपति हैं, और इन्हीं के द्वारा दोस्तों यह लिखा गया, ठीक है। अच्छा, गुरु घासीदास जी के नाम पर अभी एक राष्ट्रीय उद्यान भी दोस्तों आपने सुना होगा, चर्चा में चल रहा था, वो भी आपके कहाँ है दोस्तों? उत्तराखंड, सॉरी छत्तीसगढ़ में है, बार बार गलत नाम निकल रहा है, ठीक है। उड़ीसा और उत्तराखंड ये बाई मिस्टेक हुआ है, इसको ध्यान दीजिएगा, यहां पर नहीं है। ये जो आपका गुरु घासीदास है ये कहां पर है दोस्तों? छत्तीसगढ़ राज्य में है, तो याद रखिएगा। और स्पेशली ये विश्वविद्यालय कहां पर है? तो छत्तीसगढ़ में बिलासपुर का नाम सुना होगा आप सभी ने, ये बिलासपुर में स्थित है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगले सवाल पर आते हैं। अगले सवाल से पहले बातचीत करते हैं कि हाल फिलहाल में करंट अफेयर की कौन कौन सी किताबें चर्चा में रही, जरा एक सरसरी निगाह उन पर भी डाल लेते हैं। तो पहली किताब क्या दोस्तों? बिरसा मुंडा जनजाति नायक। इस किताब को किसने लिखा है? प्रोफेसर अशोक चक्रवाल जी ने लिखा है, याद रखेगा। हाल ही में किस लेखिका ने क्वीन ऑफ फायर नाम पुस्तक लिखा है दोस्तों? क्वीन ऑफ फायर नाम का किताब लिखा है, तो इनका नाम है देविका रंगाचारी। क्या नाम है? देविका रंगाचारी। हाल ही में चर्चित पुस्तक क्रंच टाइम, याद रखेगा ये मोदी जी के ऊपर किताब है दोस्तों, इसे किसने लिखा है? तो इसे लिखा है श्रीराम चौलिया ने। इसके पहले श्रीराम चौलिया ने मोदी सिद्धांत नामक किताब लिखा था। क्या? मोदी सिद्धांत। ये मोदी सिद्धांत और ये क्रंच टाइम वाली जो किताब है दोस्तों ये भी मोदी जी के ऊपर लिखी गई है। किसने हाल ही में Enfield barrels Indian oil story नामक पुस्तक लिखा दोस्तों? तो इसे लिखा है ऋचा मिश्रा जी ने, याद रखेगा। हाल ही में चर्चित पुस्तक टॉम्ब ऑफ सैंड दोस्तों किसने लिखा है? गीतांजलि श्री के द्वारा लिखी गई किताब है टॉम्ब ऑफ सैंड, याद रखेगा। The role of labour in India's development, इस किताब का विमोचन किसके द्वारा किया गया? तो वर्तमान में श्रम एवं रोजगार मंत्री कौन है? भूपेंद्र यादव जी हैं दोस्तों, याद रखेगा। और वर्तमान में वो पर्यावरण मंत्री भी हैं, तो उन्हीं के द्वारा दोस्तों किताब का विमोचन किया गया।
The blue book writers journal, ये अमिताभा कुमार की रचना है। द मिलेनियल योगी दोस्तों, ये दीपम चटर्जी की रचना है। और अ नेशन टू प्रोटेक्ट, जी हाँ दोस्तों, अ नेशन टू प्रोटेक्ट इस किताब को लिखा है प्रियम गांधी मोदी ने। किसने लिखा है, पढ़ लीजिए नाम यहाँ पे, प्रियम गांधी मोदी ने। अगर आप Daily Current Affairs की क्लास करते होंगे तो सारे सवाल आपको याद हो गए होंगे, और कोशिश कीजिए कि मेरे साथ एक एक सवाल बोलते चलिए। जब ये वाली स्लाइड आया करे ना, मेरे साथ आप भी बोला करिए, बोलने से चीजें और भी तेजी से याद होती हैं। बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर हाइड साइड हो जाया करिए, आपको PDF की जरूरत है या फिर आपको इसका स्क्रीनशॉट लेने की क्या दिक्कत है, आप PDF नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया वहां जाके Download कर लीजिए। ये जो ये सब बना हुआ ना, ये जो मैं पढ़ाते चल रहा हूं, ये पेन से चला हुआ, आपको यही मिलता है क्लियर स्क्रीन में। तो फिर इस बात का कोई मतलब ही नहीं रह जाता कि मैं यहां से साइड हट जाऊं, क्योंकि साइड हटने के बाद फिर मजा नहीं आता। ठीक है, चलिए आगे देखिए, the founders the story of PayPal. आपको पता होगा दोस्तों पेपाल एक मल्टीनेशनल कंपनी है जिसके ऊपर किताब लिखा है जिमी सोनी ने, इसे भी याद रखेगा, यह भी आपके लिए अच्छी आ, आ, किताब है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर से कूट वाले सवाल, कोई दिक्कत नहीं, करते हैं कूट वाले सवाल तो और मजेदार है ना। अच्छा, बहुत सारे लोग तो परेशान हो जाते हैं कि सर कूट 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 मजा नहीं आता है। अरे भाई, हम लोग मजा देने नहीं आए हैं, ठीक है। क्या है ना कि कभी-कभी क्वेश्चन ज्यादा मिल जाता है, तो जैसे मान लीजिए आज के करंट अफेयर में क्या हुआ कि करंट अफेयर में दो दो किताब आ गई, ठीक है। कभी ऐसा भी होता कि एक भी किताब नहीं होती है करंट अफेयर में, तो नहीं आता है। अब आज दो किताब हो गई तो मैंने कहा दोनों किताब पढ़ाना पड़ता, तो अब एक ही करंट अफेयर में या तो मैं दो क्वेश्चन बनाऊं किताब का, और या तो मैं क्या कर दूं कि दोनों किताब को एक ही में जोड़ करके कूट बना दूं, है कि नहीं। अब जैसे दिवस के सवाल हम लोग कई दिन से नहीं कर रहे थे, तो आज मैंने कहा लाओ पूरा का पूरा दिवस जो था ये आपको एक साथ पढ़ा देता हूं, क्या दिक्कत है। हाँ, तो आपका रिवीजन भी हो जाएगा और तैयारी भी हो जाएगी। जैसे पहला है अंतर्राष्ट्रीय खदान दिवस। अंतर्राष्ट्रीय खदान दिवस याद रखें दोस्तों, ये मनाया जाता है 4 अप्रैल को। कब मनाया जाता है? 4 अप्रैल को। राष्ट्रीय समुद्री दिवस कब मनाया जाता है? ये 5 अप्रैल को मनाया जाता है। 4 अप्रैल, 5 अप्रैल, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस, राष्ट्रीय खेल दिवस की बात नहीं कर रहा है ये, तो राष्ट्रीय खेल दिवस की बात करेंगे तब तो आपको याद करना पड़ेगा कि इसको ध्यानचंद जी को। यहां पे दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस की बात कर रहा है जो मनाया जाता है 6 अप्रैल को। कब मनाया जाता है? 6 अप्रैल को। और विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 7 अप्रैल को। तब देखिए आपका मैचिंग क्या बनेगा, बनेगा दोस्तों पहले बी आएगा, फिर सी आएगा, फिर डी आएगा, फिर आपका ए आ जाएगा। तो क्या हो जाएगा उत्तर? बी सी डी आपका उत्तर हो जाएगा, बी सी डी ए, यानी कि ऑप्शन नंबर 4 ये आपका क्या हो गया, सही जवाब हो गया। कोई दिक्कत आपको? कोई समस्या नहीं ना? आई बात समझ में? इस तरह से दोस्तों आप चीजों को याद रखेगा। अब देखिए इसी चीज के बारे में यहां पे दे दिया, जैसे अंतर्राष्ट्रीय खदान दिवस। तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय खदान दिवस बता दिया आपको कि कब मनाया जाता है, याद रखेगा 4 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय खदान दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह घोषणा यूएनओ के द्वारा दोस्तों 2015 पांच में किया गया था और तभी से उसे उसके बाद से 2005 के बाद 2006 से ये लागू कर दिया गया और तब से 4 अप्रैल 2006 से लगातार ये मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय समुद्री दिवस, सॉरी अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय समुद्री दिवस की बात कर रहा है दोस्तों, नेशनल मैरीन डे की बात कर रहा है दोस्तों, तो भारत सरकार द्वारा हर साल राष्ट्रीय समुद्री दिवस ये 5 अप्रैल को मनाया जाता है ताकि लोगों के बीच में जागरूकता फैलाया जा सके। 6 तारीख को अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस है और 7 तारीख को विश्व स्वास्थ्य दिवस है। ये स्वास्थ्य दिवस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे आप याद रखिएगा। चलिए लगे हाथ हम लोग ये देख लेते हैं अप्रैल माह के दिवस। जी हां दोस्तों, जैसे 1 अप्रैल को आरबीआई का स्थापना हुआ था और साथ ही साथ उत, उत्कल दिवस भी मनाया गया। उत्कल दिवस मतलब क्या दोस्तों, उड़ीसा का दोस्तों ये दिवस है, याद रखेगा उत्कल दिवस, ठीक है, उड़ीसा के लिए दिवस है, ये भी याद रखेगा। अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस दोस्तों ये 2 अप्रैल को मनाया गया। विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस ये भी आपका 2 तारीख को मनाया गया। अंतर्राष्ट्रीय खाद्यान्न दिवस दोस्तों ये आपका 4 तारीख को मनाया गया। राष्ट्रीय समुद्री दिवस ये 5 तारीख को मनाया गया। अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस ये 6 तारीख को मनाया गया। और विश्व स्वास्थ्य दिवस क्या हो गया दोस्तों, ये आपका 7 तारीख को मनाया गया। ये सीरियल नंबर गलत हो गया, 6 7 8, ठीक है, ये 8 दिवस हम लोग अब तक पढ़ चुके हैं। समझ में आई बात? चले आगे चला जाए, अगले आते हैं, ठीक है। अगला सवाल देखिए दोस्तों, <laughs> फिर से कूट वाला सवाल, घबराइए मत, चलिए कोई बात नहीं, एक बार फिर से कूट वाले सवाल कर लीजिए। दोस्तों क्या करूं, नया राष्ट्रपति चुना गया और आपको तो पता है कि जब कभी राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री की बात आती है तो मैं आपको रिसेंट में जिन जिन लोगों के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था वो मैं आपको जरूर पढ़ाता हूं, चाहे आप नाराज हो चाहे आप खुश हो। मेरा काम है क्वालिटी कंटेंट देना, आपको भरोसा करना हो तो कीजिए, नहीं करना हो तो कोई बात नहीं, ठीक है। देखिए जो समझ सकता है उसी को समझाया जा सकता है, जो नहीं समझ सकता उसे भगवान भी नहीं समझा सकते। चलिए आइए देखते हैं दोस्तों, अलेक्जेंडर, अलेक्जेंडर वुसिच को अभी राष्ट्रपति चुना गया। दोस्तों आपको बताना है कहां का राष्ट्रपति चुना गया, तो याद रखें दोस्तों इनको सार्बिया देश का राष्ट्रपति चुना गया। अलेक्जेंडर को कहां का, सार्बिया देश का दोस्तों राष्ट्रपति चुना गया। और सार्बिया की राजधानी कहां दोस्तों, बेलग्रेड है, याद रखिएगा। कहां पर है दोस्तों, बेलग्रेड यहां की राजधानी है, जरा ध्यान रखिएगा। अगला दोस्तों Gabriel Boric Font, Gabriel Boric Font को दोस्तों अभी कहां का राष्ट्रपति चुना गया, तो याद रखिएगा इनको चिली देश का राष्ट्रपति चुना गया। सेंटियागो यहां की राजधानी है चिली, याद रखिएगा। दक्षिण अमेरिका का देश है जो तांबा उत्पादन के लिए जाना जाता है। कैटलिन नोवाक दोस्तों पहली महिला राष्ट्रपति इनको चुना गया था हंगरी देश की, और हंगरी की राजधानी कहां दोस्तों, तो याद रखेगा बुडापेस्ट यहां की राजधानी है, याद रखेगा। युनसुक योल दोस्तों ये दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति चुने गए थे, जबकि फ्रैंक वाल्टर स्टीनमियर को जर्मनी का राष्ट्रपति चुना गया था। एक बार आप मैचिंग कराइए दोस्तों, क्या बनेगा, पहले का डी हो गया, दूसरे का सी हो गया, तीसरे का ई हो गया, चौथे का ए हो गया, और पांचवें का बी हो गया, तो डी सी ई ए बी आपका सही जवाब हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर एक यहां पर आपका क्या है, राइट आंसर है। आते हैं सवाल, आप परीक्षा में पेपर उठा के देखिएगा, हाल फिलहाल के प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति सब के बारे में सवाल आता है, ठीक है। तो क्यों ना हम पहले से पढ़ के रेडी रहे हैं कि नहीं, तो इसको जरूर याद रखिएगा और मुझे उम्मीद है कि आप भूलेंगे भी नहीं, ठीक है। तो यहां याद रखिएगा दोस्तों, अलेक्जेंडर वुसिच को अभी सार्बिया देश का राष्ट्रपति चुना गया, याद रखिएगा सार्बिया देश का राष्ट्रपति चुना गया और उनको इसके पहले भी अलेक्जेंडर वुसिच वहां के राष्ट्रपति थे, इनका दोबारा चुनाव हुआ है, यह भी याद रखेगा। इसके अलावा दोस्तों अगर सार्बिया देश की बात करें तो एक लैंडलॉक कंट्री है जो कि दक्षिण पूर्व यूरोप में स्थित है। बेलग्रेड दोस्तों इसकी राजधानी है। इसके अलावा सार्बिया देश का सबसे बड़ा शहर भी कौन सा है, ये बेलग्रेड ही है, इसको भी याद रखेगा, ठीक है, इसको पढ़िएगा। और बाकी चिली के बारे में बता ही दिया दोस्तों, चिली की राजधानी कहां पर है, सैंटियागो राजधानी है, तो उसको भी याद रखेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों और मुख्य पद पर नियुक्ति से संबंधित कुछ अच्छे सवाल देखते हैं जो कि आपसे आपकी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। याद रखेगा ये नॉर्मल अपॉइंटमेंट नहीं दोस्तों, ये मुख्य पद पर नियुक्ति है दोस्तों। किसी इंपॉर्टेंट पद पर जब किसी व्यक्ति को बैठाया जाता है तब ये लिस्ट आपको दिया जाता है। याद रखेगा अलेक्जेंडर वुसिच को अभी राष्ट्रपति चुना गया कहां का, तो सार्बिया देश का राष्ट्रपति चुना गया, ध्यान दीजिएगा। अगले थल सेना प्रमुख कौन बनने वाले हैं? अभी तक तो थल सेना प्रमुख आपके मनोज मुकुंद नरवाने हैं, बट वो अब अब वो जो है बिपिन रावत जी का देहांत हो गया पिछले साल दिसंबर में, तो वो पद खाली चल रहा दोस्तों चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का, उस पर जाने वाले दोस्तों मनोज मुकुंद नरवाने। तो जो थल सेना के उप प्रमुख थे जिनका नाम है मनोज पांडे, वो मनोज पांडे अब अपडेट होके क्या बनने वाले हैं, सेना प्रमुख बन रहे हैं दोस्तों, ये भी याद रखेगा, इंपॉर्टेंट सवाल है। हाल ही में विक्टर ओरबन को किस देश का प्रधानमंत्री अभी चुना गया है? तो विक्टर ओरबन को दोस्तों हंगरी देश का ही प्रधानमंत्री चुना गया। इसके पहले आपने हंगरी की पहली महिला राष्ट्रपति के बारे में पढ़ा था दोस्तों, जिनका नाम था कैटलिन, ठीक है, क्या नाम था दोस्तों, कैटलिन नोवाक नाम था, याद रखेगा, अभी आगे आएगा, घबराइए मत, ठीक है। तो याद रखेगा हंगरी, हंगरी की राजधानी कहाँ है दोस्तों, बुडापेस्ट है, उसको भी याद रखेगा। करा हाल ही में रॉबर्ट अबेला किस देश के पीएम के रूप में चुने गए दोस्तों? तो अबेला साहब को पीएम चुना गया कहां का, याद रखेगा माल्टा देश का, माल्टा, माल्टा देश का पीएम चुना गया किसे, रॉबर्ट अबेला को। और माल्टा की राजधानी वैलेटा है, कहां पर है, वैलेटा इसकी राजधानी। मेरे साथ बोलिए, आपको नहीं याद है तो मत परेशान होइए, लेकिन बोलिए ना, प्रयास तो करिए बोलने का मेरे साथ साथ, ठीक है, दोहराइए मेरी बातों को। हाल ही में किसे उत्तराखंड राज्य में पहली महिला विधानसभा अध्यक्ष के रूप में निर्विरोध चुना गया दोस्तों? इनका नाम क्या है, खंडूरी नाम है दोस्तों। पता है क्या खंडूरी, रितु खंडूरी भूषण, क्या नाम है, रितु खंडूरी भूषण, ठीक है। गैब्रियल बोरिक को भी किस देश का सबसे युवा राष्ट्रपति चुना गया? तो यही तो है बोरिक साहब जिनको चिली का राष्ट्रपति बनाया गया और चिली की राजधानी सैंटियागो, कहां पर है, सैंटियागो, दक्षिण अमेरिका का देश है। हंगरी की पहली महिला राष्ट्रपति बता दिया ना, कैटलिन नोवाक नाम है, याद रखेगा।
दक्षिण कोरिया के अभी नए राष्ट्रपति कौन बने? युन सुक योल। कौन बने? युन सुक योल बने हैं, वो भी याद रखेगा। फ्रैंक वाल्टर स्टीनमेयर बताई दिया दोस्तों, जर्मनी देश के राष्ट्रपति चुने गए। इसके पहले जर्मनी का चांसलर चुना गया था दोस्तों ओलाफ सोल्ज को, उनका नाम भी आप याद रखेगा। पॉल हेनरी साडोंगो दामिबा को दोस्तों बुर्किना फासो देश का क्या चुना गया? राष्ट्रपति चुना गया, अंतरिम राष्ट्रपति चुना गया, याद रखेगा। रक्षा अनुसंधान और विनाय विकास प्रयोगशाला का महानिदेशक चुना गया दोस्तों जी ए श्रीनिवास मूर्ति जी को। किसे? जी ए श्रीनिवास मूर्ति जी को। तो ये सभी सवाल दोस्तों आप याद रखेगा, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है और ऐसे ही सवाल आपसे आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं, तो जरा ध्यान रखेंगे, ठीक है। हाल ही में प्रकृति हरित पहल के शुभारंभ की घोषणा किया गया दोस्तों, प्रकृति हरित पहल का शुभारंभ किया गया। आपको बताना है इस पहल का शुभारंभ किसने किया और किस लिए किया गया, ये भी तो इंपॉर्टेंट है। तो याद रखिए दोस्तों, प्रकृति नाम का हरित पहल जो आया, याद रखेगा, ये प्लास्टिक कचरे को प्लास्टिक कचरे को दोस्तों आ, समाप्त करने के लिए दोस्तों याद रखेगा, प्लास्टिक कचरे को समाप्त करने के लिए, अच्छा कैसी प्लास्टिक कचरा दोस्तों, तो आप जान रहे हैं कि सिंगल यूज प्लास्टिक को बैन किया जा रहा है, सिंगल यूज प्लास्टिक को दोस्तों बैन किया जा रहा है। अभी एक कंपनी डाबर कंपनी का नाम सुना होगा जो सिंगल यूज प्लास्टिक को पूरी तरह से अपनी कंपनी में बैन कर चुकी है। जी हाँ, वहां जितनी भी प्लास्टिक है वो सब रिसाइकल होने वाली प्लास्टिक है। सिंगल यूज प्लास्टिक का मतलब होता है ऐसा प्लास्टिक जो एक बार यूज करने के बाद उसका जो है रिसाइकल नहीं किया जा सकता, वो अब पर्यावरण को दूषित ही करता है। तो ऐसी पॉलिथीन के उत्पादन को रोक लगाना दोस्तों ये है। और इसी के लिए दोस्तों ये प्रकृति पहल शुरू किया गया और ये हमारे पर्यावरण मंत्री जो वर्तमान में हैं भूपेंद्र यादव जी, उनके द्वारा ये पहल शुरू किया गया है, याद रखेगा, ठीक है। बाकी का नाम जो मिल रहा है आपको नरेंद्र सिंह तोमर, याद रखेगा नरेंद्र सिंह तोमर वर्तमान में आ, क्या है दोस्तों, कृषि कल्याण मंत्री हैं, याद रखेगा। और गिरिराज सिंह दोस्तों ग्रामीण विकास मंत्री हैं। तो अंतर है दोनों में। और बाकी मोदी जी के बारे में आप जान ही रहे हैं। तो यहाँ पे जो आपका सही जवाब है दोस्तों ये ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, इसको आप याद रखेगा। बाकी देखिए यहाँ बहुत सारी बातें लिखी गई हैं कि प्लास्टिक समस्या से उबरने के लिए क्यों ये जो है पहल शुरू किया गया, ठीक है, ये सारी बातें यहाँ रखी गई हैं, आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। मैं आपको लेके चलता हूं दोस्तों पर्यावरण से जुड़े अच्छे सवालों पर जो आपसे आपकी परीक्षा में पूछा जा सकता है। पर्यावरण से जुड़े अच्छे सवाल या हाल फिलहाल के करंट अफेयर में हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा इन्वायरमेंट से जुड़े सवाल, जरा उन सवालों पर एक बार चर्चा करते हैं। तो पहला है प्रकृति नाम का हरित पहल दोस्तों भूपेंद्र यादव जी ने इस पहल के बारे में दोस्तों घोषणा किया, याद रखेगा। हाल ही में भारत का कौन सा जिला दुनिया का तीसरा सबसे गर्म जिला बना दोस्तों? पूरे 121 साल बाद इतना गर्म जिला इसको घोषित किया गया दोस्तों। इतनी ज्यादा गर्मी मार्च महीने में रिकॉर्ड किया गया। इस जिले का नाम है चंद्रपुर जिला। एक बच्चा ने कमेंट किया था सर चंद्रपुर है कहां पर? याद रखिएगा दोस्तों कि चंद्रपुर महाराष्ट्र में, कहां पर है?
महाराष्ट्र में दोस्तों चंद्रपुर, तो ध्यान दीजिएगा। लिख रहा है कि किस राज्य ने नवीकरणीय ऊर्जा नीति को मंजूरी दिया है? तो ये मंजूरी दिया दोस्तों कर्नाटक राज्य ने। किसने दिया है? कर्नाटक राज्य ने दिया नवीकरणीय ऊर्जा के बारे में, नीति के बारे में पॉलिसी लाने जा रहा है, ठीक है। जिस तरह से एक कीवी पॉलिसी आ रहा है दोस्तों महाराष्ट्र सरकार के द्वारा, जनसंख्या पॉलिसी दोस्तों आया उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा लागू किया गया, उसी प्रकार ये भी है। वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट के अनुसार विश्व का सबसे प्रदूषित देश कौन सा है? तो अगर प्रदूषित देश के बारे में बोले तो बताइएगा बांग्लादेश है। वो भी कैसा प्रदूषण? तो याद रखेगा ध्वनि प्रदूषण। यहां पर और कोई दूसरा प्रदूषण नहीं दोस्तों, याद रखेगा ध्वनि प्रदूषण सबसे ज्यादा कहां पर है? ये बांग्लादेश में है। और इसके अलावा दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी कौन है? सवाल आए तो बताएगा नई दिल्ली। जी हां दोस्तों, लगातार दो वर्षों से टॉप पर चल रही है नई दिल्ली, दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी है। हाल ही में किसने प्रदूषणकारी वस्तुओं के आयात पर दुनिया का पहला कार्बन उत्सर्जन टैक्स लगाया है? किसने लगाया भाई कार्बन उत्सर्जन टैक्स? तो याद रखिएगा ईयू द्वारा लगाया गया, यूरोपियन यूनियन के द्वारा। किसके द्वारा? यूरोपियन यूनियन के द्वारा लगाया गया। प्लास्टिक कचरे के मुद्दे से निपटने के लिए दोस्तों अभी दो पहल स्टार्ट किया गया था। एक पहल का नाम था संभव पहल और एक पहल का नाम था स्वावलंबन पहल। संभव और स्वावलंबन, पढ़ लीजिए पीछे ये सब लिखा हुआ है। और आज फिर से इसी प्लास्टिक कचरे के मुद्दे से निपटने के लिए हम लोगों ने पढ़ा प्रकृत नाम का एक पहल दोस्तों स्टार्ट हुआ। अब तीन पहल हो गए, तीनों को याद रखिएगा, भूलिएगा मत। हाल ही में किस स्थान पर अंतर्राष्ट्रीय मानसून परियोजना कार्यशाला स्थापित किया गया? तो दोस्तों ये पुणे में स्थापित किया गया जो कि महाराष्ट्र में है। हाल ही में चर्चा में रहा दोस्तों रेन बॉम्ब क्या है? तो ऑस्ट्रेलिया में दोस्तों मूसलाधार बारिश हुई, ठीक है, जिसे हम लोगों ने रेन बॉम्ब का नाम दिया, ठीक है, इसे भी याद रखिएगा। हम लोगों मतलब हमने नहीं दिया, ठीक है, जो है ये रेन बॉम्ब का नाम दिया गया। खबरों में रहा क्रिम्सन रोज क्या है दोस्तों? क्रिम्सन रोज दोस्तों तितलियों की एक प्रजाति है जो काफी समय बाद देखा गया, हजारों की संख्या में पंबन द्वीप के पास जहां पर दोस्तों रामेश्वरम सेतु है वहां पर इन तितलियों को उड़ते देखा गया। हाल ही में कौन सी company plastic waste neutral company बन गई है? ये भी पीछे सवाल आपको बताया हूं मैं, याद रखिएगा डाबर कंपनी। कौन है? डाबर कंपनी, तो इसे भी याद रखिएगा, ठीक है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, STUDY91 का जो बेस्ट सेलिंग कोर्स चल रहा है वो हिंदी इंडिविजुअल का बैच चल रहा है दोस्तों। आप आइए इस बैच को ज्वाइन करिए। और एक मजे की बात बता दूं दोस्तों, STUDY91 अब किताब पर काम करने लगा। अभी तो आपके बीच में दोस्तों लेखपाल परीक्षा के लिए, वीडियो परीक्षा के लिए किताबें हैं। अगली जो हमारी किताब आने वाली दोस्तों, ये अभी दो किताब पर हम लोग एक साथ वर्क कर रहे हैं दोस्तों। एक तो हिंदी की किताब आ रही है, जी हाँ दोस्तों, हिंदी वस्तुनिष्ठ हिंदी से आप कह सकते हैं, इंडिविजुअल हिंदी की किताब आ रही है जबरदस्त, और एक सुपर टेट की किताब आ रही है दोस्तों, सुपर टेट परीक्षा की तैयारी के लिए किताबें आ रही है। बाकी कोर्सेज बहुत सारे चल रहे हैं, अगर आप लेखपाल, BDO, super TET, UP TET, NET JRF, UP police या हिंदी इंडिविजुअल इस तरह की कोई भी क्लास करना चाहते हैं तो एक मौका STUDY91 को दीजिए। कसम से दोस्तों पढ़ करके ना आपको लगेगा कि सर पैसा दिए हैं तो पूरा वसूल किया है, मन लगा के पढ़ाई किया है, ठीक है। और हम लोग भी वैसा किया जाता है, ऐसा नहीं यार कि खूब ढेर सारा कोर्स चला दो, नहीं, खूब ढेर सारा कोर्स नहीं चलाना हमें, ठीक है, आराम आराम से काम करना है, सिलेक्शन भी तो दिखाना है, ठीक है, तो ये मायने रखता है। चलिए देखते हैं दोस्तों, आगे आइए।
आगे लिख रहा, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा तेरह नए जिलों का उद्घाटन किया? क्या बात करें, एक साथ तेरह जिलों का उद्घाटन कर दिया। अरे एक जिला, दो जिला, तीन जिला का नाम सुना, हाँ तेरह जिला सर एक साथ। हाँ वहां पहले भी दोस्तों तेरह जिले थे, तेरह जिले पहले थे, ठीक है, और अब दोस्तों तेरह जिलों का उद्घाटन वहां पर और कर दिया गया, ठीक है। तो अब याद रखिएगा कुल जिलों की संख्या कितनी हो गई, कुल जिलों की संख्या हो गई छब्बीस। ये तो गजब की बात है सर, सच में ऐसा हुआ कि मजाक कर रहे हैं? नहीं, मजाक में थोड़े करंट अफेयर पढ़ा रहे हैं कि मजाक कर रहे हैं, ठीक है। तेरह जिला पहले था, अब तेरह जिला और जुड़ गया, टोटल जिला हो गया छब्बीस। अच्छा, ऐसा काम किया किसने दोस्तों? याद रखिएगा जगन मोहन रेड्डी का नाम सुना है क्या? जगन मोहन रेड्डी का नाम सुना है क्या? जी हाँ, जगन मोहन रेड्डी ने यह कारनामा कर दिखाया है। याद रखिएगा ये आंध्र प्रदेश के सीएम है। कहाँ के सीएम है? आंध्र प्रदेश के सीएम है दोस्तों, जहां पर उन्होंने तेरह नए जिलों को प्रस्तावित किया है और मतलब पास भी हो गया, एक तरह से आप कह सकते हैं कि बन गया है, ठीक है। अब यहाँ बाकी तेरह जिलों के नाम यहाँ पर हैं। साउथ इंडियन दोस्तों स्टेट है, इसलिए मैं यहाँ पे कुछ कह नहीं सकता कि जो है कि हमको याद है, ठीक है। आप देख सकते हैं कि किस जिले से किस जिले को और नए नए मुख्यालय यहाँ पर बनाए गए हैं, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर दिया गया है, यहाँ उन तेरह जिलों के नाम दिए हैं, आप चाहें तो इसे पढ़ सकते हैं। चलिए हम लोग दोस्तों पढ़ लेते हैं बिल्स एंड एक्ट से जुड़े सवाल, बट थोड़ा सा पानी हो जाए, ठीक है, गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ गई, आप जान रहे हैं। चलिए आगे देखिए, तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, तेरह नए जिले जोड़कर अब हो गए छब्बीस जिले कुल हो गए आंध्र प्रदेश में। जगन मोहन रेड्डी ने दोस्तों इसे जो है लॉन्च किया, मतलब बताया इसके बारे में, ये लाया वहां लाया गया आंध्र प्रदेश राज्य में। हाल ही में चर्चा में रहा मोटर वाहन समझौता 2015 पर किस किन देशों ने समझौता किया है? चार देशों ने समझौता किया दोस्तों, B for Bangladesh, B for Bhutan, Bhutan और बी फॉर भारत। भारत कहिए चाहे इंडिया कहिए, ठीक है। तो याद रखिएगा बांग्लादेश है, भूटान है, भारत है और आपका नेपाल है, ठीक है। तो आप याद रख सकते हैं बी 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 एन, ठीक है, ट्रिपल बी एन याद रखिएगा। अच्छा, इससे क्या होगा दोस्तों, मोटर वाहन समझौता, तो ये हमारे पड़ोसी देश हैं। जब क्या होता है कि हम पड़ोसी देश से कोई सामान खरीदते हैं या बेचते हैं, यानी आयात निर्यात करते हैं, तो गाड़ियां जाकर बॉर्डर पर रुक जाती है और सामान को पलटी करना पड़ता है। ऐसे में क्या होगा, परमिट बन जाएगा और यहाँ की ट्रक वहाँ, वहाँ की ट्रक यहाँ, इस तरह से दोस्तों आयात निर्यात पर दोस्तों छूट मिलेगी। इसीलिए दोस्तों ये मोटर वाहन समझौता हुआ है। किस देश में अचानक ईंधन की कीमतों में बढ़ोतरी के विरोध के कारण दोस्तों आपातकाल लगा दिया गया? तो याद रखिएगा वह देश है कजाकिस्तान, जहां ईंधन, और हमारे यहाँ देख लो रोज चार रुपये पेट्रोल महंगा हो रहा है, फिर भी कोई दिक्कत की बात नहीं है, हम चल रहे हैं, कोई समस्या नहीं, किसी तरह की कोई आपातकाल वाल की जरूरत नहीं है, ठीक है। आगे देखते हैं, चुनाव आयोग ने लोकसभा और विधानसभा चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवारों के लिए खर्च की सीमा बढ़ाकर के दोस्तों कितना कर दिया? तो भाई सरकार बेचारी खूब खर्चा हो, कोई बात नहीं, तो लोकसभा के जो उम्मीदवार हैं वो नब्बे लाख रुपए तक का प्रचार प्रसार करके खर्चा वर्चा कर सकते हैं। कितना?
90 लाख रुपए खर्चा कर सकते हैं। मामूली बात है, सुनिए। और अगला क्या लिखा दोस्तों, विधानसभा के जो चुनाव में हिस्सा ले रहे हैं वो 40 लाख रुपए खर्चा कर सकते हैं। दोनों का पहले आंकड़ा अलग था, ठीक है, अब जो है इनकी सीमा बढ़ा दी गई, 70 के बजाय पंच, सॉरी नब्बे नहीं पंचानवे कर दिया गया, याद रखेगा पंचानवे और 40, ठीक है, पहले 70 था अब पंचानवे कर दिया गया, और ये वाला पहले 25 था अब 40 कर दिया गया, तो पंचानवे और 40 याद रखेगा, 90 तो हमने कम ही बोल दिया, ठीक है। करा किस देश ने महिलाओं के अधिकारों के हितों के संरक्षण पर कानून पारित किया दोस्तों, तो ऐसा कानून पारित किया जैसे पूरे देश में नाम हो गया, ठीक है, तो याद रखिएगा चीन देश है, पहली बार ऐसा मुझे लग रहा है कि महिलाओं के अधिकारों के लिए वहां इस तरह के कानून पास किए गए। करा किस राज्य द्वारा धर्मांतरण विरोधी बिल पास किया गया, ठीक है, तो याद रखिएगा बिल कर्नाटक राज्य ने पास किया है, जबकि इसके पहले लव जिहाद पर बिल पारित किया किसने किया था, तो याद रखिएगा गुजरात ने किया था। किस राज्य ने मॉब वायलेंस और मॉब लिंचिंग की रोकथाम के लिए 2021 वाला एक बिल नया लॉन्च किया दोस्तों, तो झारखंड राज्य के द्वारा लाया गया। किस राज्य ने तीन नए जिले बनाने की घोषणा किया है, यहाँ तीन जिला बनना नागालैंड में और तेरह जिला आंध्र प्रदेश में बन गया। इसके पहले पंजाब में एक जिला बना था मलारकोटला, ठीक है। कह मोदी जी ने महिलाओं की शादी की उम्र जो अट्ठारह वर्ष से बढ़ाकर कितना कर दिया, तो 21 वर्ष कर दिया। अब कम से कम 21 वर्ष की महिलाएं हो जाएंगी तभी उनका विवाह किया जा सकता है। यह अट्ठारह वर्ष वाला जो कॉन्सेप्ट था दोस्तों, जिसे दिया था हरविलास शारदा ने, ठीक है, शारदा अधिनियम के तहत दोस्तों ये सेट हुआ था, ठीक है। तो ये भी याद रखेगा, परीक्षा में पूछा जा सकता है शारदा अधिनियम के बारे में, याद रखेगा उससे जुड़े हुए कौन थे, हरविलास शारदा जी थे, उन्हीं के नाम पर ये पड़ा है। करा कि देश के प्रमुख मंदिरों एवं तीर्थ स्थानों के ऑनलाइन दर्शन हेतु टेम्पल 360 नाम का एक पोर्टल लॉन्च किया गया दोस्तों, ये किस मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया? अच्छा है क्या, मैं बता दूं, भारत के अंदर आपको पता होगा चार धाम है, पता ही अच्छे से ना, एक आपका उत्तराखंड हो गया, नीचे आपका रामेश्वरम हो गया, आपका द्वारका हो गया गुजरात साइड, इधर आपका पुरी हो गया उड़ीसा साइड, ठीक है। इसके अलावा बारह ज्योतिर्लिंग है, और इसके अलावा भी भारत में बहुत प्रसिद्ध प्रसिद्ध मंदिर हैं। उन सभी मंदिर से भगवान के डायरेक्ट दर्शन हो पाएंगे दोस्तों, याद रखेगा ऑनलाइन 360 टेम्पल 360 दोस्तों यहाँ पर एक पोर्टल लॉन्च किया गया, जिसे लॉन्च किया गया दोस्तों संस्कृति मंत्रालय की तरफ से। किसकी तरफ से? संस्कृति मंत्रालय की तरफ से, इसे आप याद रखिएगा। तो मंदिरों में ऑनलाइन दर्शन के लिए दोस्तों एक अनूठी पहल स्टार्ट किया गया कि आप दुनिया में कहीं भी रहिए, किसी भी देश में रहिए, भारत में रहिए, भारत से बाहर रहिए, लेकिन फिर भी आप भगवान का दर्शन लाइव कर सकते हैं। यह अपने आप में बहुत बड़ी बात है। मतलब गवर्नमेंट ने इस मामले में तो अच्छा काम किया, वो भी टू फोर सेवन, चौबीस घंटे दोस्तों ये दर्शन होगा, आप याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये सवाल भी आपके कहीं ना कहीं कला एवं संस्कृति से जुड़ा हुआ सवाल है, तो याद रखिएगा ये टेम्पल 360 जो पोर्टल है ये संस्कृति मंत्रालय की तरफ से लॉन्च किया गया, ठीक है। करा गणगौर उत्सव दोस्तों आपके राजस्थान में है। जीएसआई ने जो भी दो नया भूवैज्ञानिक विरासत स्थल घोषित किया? एक तो आपका कौन सा शिवालिक वाला, दूसरा आपका बुक्सा वाला, दोनों याद रखेगा, ठीक है। बुक्सा वाला सिक्किम में है और शिवालिक वाला आपके हिमाचल में हो गया। करा यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल में किसे शामिल किया गया? तो ये मेघालय वाले की बात कर रहा है दोस्तों, जो लिविंग रूट ब्रिज है उसकी बात कर रहा है। ईशान मंथन कार्यक्रम दोस्तों दिल्ली में हुआ, याद ही है आपको। और ये गुजरात में दोस्तों जो आपका आदि बाजार मेला लगा है उसको याद रखेगा, केवड़िया गुजरात में याद रखेगा, ठीक है। किस राज्य में भगोरिया उत्सव मनाया गया? तो मध्य प्रदेश में। अरे वही भील जनजाति, अगरिया, सहरिया, ये सब मिलकर मनाते हैं। किस मंत्रालय द्वारा अखिल भारतीय कार्यक्रम झरोखा स्टार्ट हुआ? तो ये संस्कृति मंत्रालय, जो टेम्पल थ्री सिक्सटी लॉन्च किया मंत्रालय, यही वाला मंत्रालय है, संस्कृति मंत्रालय, और इसके साथ कपड़ा मंत्रालय भी है, दोनों याद रखेगा। खजुराहो नृत्य महोत्सव ये मध्य प्रदेश में अभी मनाया गया, याद रखें खजुराहो का मंदिर भी वहीं पे है, तो इसे भी आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले सवाल पर। लिख रहा है संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद यानी यूनाइटेड नेशन, याद रखिएगा यूएनएचआरसी, ठीक है, UNHRC United Nation Human Right Council जिसे आप कहते हैं, ने के, ने किसे मानव अधिकारों और जलवायु परिवर्तन के लिए दुनिया का पहला स्वतंत्र विशेषज्ञ नियुक्त किया है? पहला, दुनिया का पहला स्वतंत्र विशेषज्ञ किसे अपॉइंट किया दोस्तों? यूएनएचआरसी ने। तो याद रखिएगा यहां अपॉइंट किया गया है डॉक्टर इयान फ्राई को। किसे? डॉक्टर इयान फ्राई को। वहीं दोस्तों गिलबर्ट होंगबो की बात करें तो इनको इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन में महानिदेशक चुना गया। कहां पर? इंटरनेशनल, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का नाम सुना होगा, लेबर ऑर्गेनाइजेशन में इनको महानिदेशक दोस्तों चुना गया है, ये आप याद रखिएगा, ये भी आपके लिए अच्छा सवाल है तो ध्यान रखिएगा, ठीक है। बाकी अरुणाभा घोष के बारे में आपने हाल ही में पढ़ा था। ओलाफ शोल्ज की बात करें दोस्तों तो इनको जर्मनी देश का क्या बनाया गया है? चांसलर बनाया गया। क्या बनाया गया दोस्तों? जर्मनी का चांसलर बनाया गया दोस्तों, ये आप याद रखिएगा, ठीक है, ये भी आपके लिए अच्छा सवाल हो जाएगा। और डॉक्टर इयान फ्राई को पहला स्वतंत्र विशेषज्ञ नियुक्त किया गया यूएनएचआरसी के द्वारा, ठीक है। तो इसको आप पढ़ लीजिए यहां पर आराम से और याद कर लीजिए, ठीक है। चलिए हम आपको लेके चलते हैं दोस्तों अपॉइंटमेंट से जुड़े अच्छे सवाल पर। देखिए इसके पहले राष्ट्रपति वाला सवाल था ना, तो वहां मुख्य पद पर नियुक्ति मैंने पढ़ा है, नॉर्मल नियुक्ति है वो मुख्य पद की नियुक्ति है, ठीक है। तो यहां याद रखिएगा यूएनएचआरसी ने किसे अपॉइंट किया? तो डॉक्टर इयान फ्राई को। करा हाल ही में विदेश मंत्रालय का नया विदेश सचिव किसे अपॉइंट किया गया है? तो विनय मोहन क्वात्रा। क्या नाम है? विनय मोहन क्वात्रा जी को। हाल ही में किसे गैर राज्य संस्थाओं की शुद्ध शून्य उत्सर्जन प्रतिबद्धताओं पर एक हाई स्टैंडर्ड कमेटी बनी दोस्तों, उसमें किसे अपॉइंट किया गया है? तो अरुणाभा घोष का जो नाम पढ़ रहे थे इन्हें भेजा गया। अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ की प्रशासन और प्रबंधन पर परिषद की एक अस्थायी समिति का उपाध्यक्ष किसे बनाया गया? इनका नाम है अपराजिता शर्मा। क्या नाम है? अपराजिता शर्मा। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण, ठीक है, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का नया महानिदेशक दोस्तों किसे बनाया गया? तो डॉक्टर एस राजू को चुना गया। भारतीय भुगतान परिषद पेमेंट काउंसिल ऑफ इंडिया का अध्यक्ष चुना गया दोस्तों किसे, तो याद रखेगा यहाँ चुना गया विश्वास पटेल जी को, पहले भी यही थे, अभी भी दोबारा इनको चुना गया, ठीक है। इसके बाद लिख रहा है दोस्तों जो पर्यावरण मंत्रालय है इसके अगले निदेशक कौन बन रहे हैं दोस्तों, जिसके अगले निदेशक बन रहे हैं, बन रहे ये इस मंत्रालय का नहीं दोस्तों, इस मंत्रालय के अधीन एक संस्थान काम करता है जिसे आप कहते हैं भारतीय वन अनुसंधान संस्थान, वहां का निदेशक किसे बनाया गया तो डॉक्टर रेणु सिंह को बनाया गया, याद रखेगा वन अनुसंधान संस्थान का। बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया का अध्यक्ष किसे बनाया गया तो ये दोस्तों असम राज्य के मुख्यमंत्री हैं हिमंता बिस्वा शर्मा, उन्हें चुना गया। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के अगले महानिदेशक कौन बन रहे हैं दोस्तों, तो गिलबर्ट होंगबो बन रहे हैं, जो कि आप पीछे पढ़ चुके हैं, इसे भी याद रखिएगा। तो ये सभी आपके लिए इंपॉर्टेंट सवाल हैं जिनको हाल फिलहाल में किसी न किसी पद पर बिठाया गया, तो सवाल इसीलिए इंपॉर्टेंट है, तो इन्हें भी ध्यान दीजिएगा। आजादी के बाद पहली बार किस देश की यात्रा भारतीय राष्ट्रपति ने की? जी हां दोस्तों, भारतीय राष्ट्रपति वर्तमान में रामनाथ कोविंद जी हैं। आजादी देश को उन्नीस सौ सैंतालीस में मिला था, हम लोग आजादी का अमृत महोत्सव मना चुके हैं पिछले साल, ठीक है। आजादी का पचहत्तर साल पूरा हो गया और आज तक उस देश में कोई झांकने तक नहीं गया, ठीक है, बड़ी बात है अपने आप में। याद रखिए दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं तुर्कमेनिस्तान देश की। जी हां दोस्तों, जहां पहली बार भारतीय राष्ट्रपति गए हुए थे। भारत की राष्ट्रपति दोस्तों अभी दो देशों की यात्रा पर थे, तुर्कमेनिस्तान और नीदरलैंड। पहले तो नीदरलैंड की यात्रा पर गए थे और वहां से होके वो तुर्कमेनिस्तान देश भी गए थे, ठीक है, तो इसे भी याद रखेगा दोस्तों। और ये पहली बार यात्रा हो रही वहां की, इसलिए सवाल थोड़ा इंपॉर्टेंट बन जाता है, बाकी और कोई दिक्कत नहीं है, इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ आप चीजें पढ़ सकते हैं। अच्छा, जब ये नीदरलैंड गए दोस्तों तो वहां पर उन्होंने एक ट्यूलिप का फूल उनको दिया गया था दोस्तों पीले रंग का, तो उसका नाम उन्होंने मैत्री रखा था, वो भी याद रखेगा, वो सवाल भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है परीक्षा में, ठीक है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं दोस्तों और आगे बढ़ते हैं। अच्छा, जब ये यात्रा होती दोस्तों तो किसी विशेष प्रयोजन से यात्रा होती, यानी कई सारे एग्रीमेंट होते हैं उन देशों के साथ, कई बायलैटरल एग्रीमेंट भी होते हैं, यानी द्विपक्षीय समझौता भी होता है और यूनिलैटरल एग्रीमेंट भी होता है, यानी एक पक्षीय समझौता भी होता है। तो बहुत सारी चीजें थी, वो आप PDF Download करके पढ़ सकते हैं। जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बताता हूं देश विदेश से जुड़े खबरों के बारे में। चलिए पढ़ते हैं दोस्तों। पहला है कि आजादी के बाद पहली बार हमारे देश के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने किस देश की यात्रा किया, तो याद रखिएगा तुर्कमेनिस्तान देश की यात्रा किया। हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति ने नेशनल असेंबली को भंग कर दिया? जी हां दोस्तों, तो याद रखिएगा ये नेशनल असेंबली अभी इशू चल रहा था आपके पाकिस्तान में, इमरान खान जो प्रधानमंत्री थे दोस्तों, उनके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पेश किया गया था और इसीलिए नेशनल असेंबली वहां भंग कर दिया गया। हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पेश किया गया? वही पाकिस्तान के प्रधानमंत्री के खिलाफ। हाल ही में पीयूष गोयल ने कहां पर भारतीय आभूषण प्रदर्शनी भवन केंद्र का उद्घाटन किया दोस्तों? तो ये बन रहा दोस्तों आपके कहां पर, याद रखेगा दुबई में। कहां पर बन रहा है? यूएई देश है दोस्तों, दुबई में बनाया जा रहा है, याद रखेगा। हाल ही में किसने रूस के तेल और गैस क्षेत्र पर नए प्रतिबंध लगा दिए? तो तीन लोगों ने लगाया, अमेरिका ने लगाया, इंग्लैंड यानी कि ब्रिटेन ने लगाया और साथ ही साथ यूरोपियन यूनियन ने भी लगाया, ठीक है। रूसी सेना द्वारा यूरोप का जो सबसे बड़ा परमाणु ऊर्जा संयंत्र था, जिसका नाम था, क्या नाम था दोस्तों, जपोरीजिया, जपोरीजिया परमाणु संयंत्र, इसको दोस्तों अभी यूरोप ने अपने कब, यूरोप का था जो सबसे बड़ा, इसको अभी रूस ने अपने कब्जे में ले लिया है यूक्रेन से लड़ाई के दौरान, तो याद रखिएगा। यूक्रेनी सरकार ने तुर्की सरकार से आग्रह किया है कि रूसी जहाजों की आवाजाही को बाधित करने के लिए, रोकने के लिए अपने अधिकार का उपयोग करें। कौन से अधिकार का? तो याद रखें, हम मॉन्ट्रो कन्वेंशन की बात की जा रही थी, जिसका उपयोग पहले भी तुर्की रूस के खिलाफ कर चुका है द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान, ठीक है। कर हाल ही में समाचारों में आप फिनलैंडीकरण शब्द क्या है, तो एक शक्तिशाली देश के द्वारा किसी कमजोर देश पर दोस्तों अधिकार जमाना या फिर उसको नियंत्रित करना, यह फिनलैंडीकरण कहलाता है। यूक्रेन पर रूसी आक्रमण के दौरान दोस्तों दुनिया का सबसे बड़ा जहाज जिसका नाम था एंटोनोव 225 मारिया, जी हाँ दोस्तों, ये नष्ट हो गया उस लड़ाई के दौरान, इसे भी याद रखेगा। हाल ही में चर्चा में रहा नॉर्ड स्ट्रीम 2 क्या है, तो एक गैस पाइपलाइन योजना है जो जर्मनी को बाल्टिक सागर होते हुए रूस से जोड़ता है, यह भी आप याद रखेगा। अच्छा सवाल है, ठीक है। चलिए आज का आखिरी सवाल हम लोग पढ़ लेते हैं। करा क्षेत्र के समृद्ध संस्कृति इतिहास को संरक्षित और बढ़ावा देने के लिए सामुदायिक संग्रहालय कहां शुरू किया गया दोस्तों? तो देखिए सामुदायिक संग्रहालय जो बनाया गया इसके पीछे बड़ा वजह है। मैं बात करूं दोस्तों लद्दाख जो कि वर्तमान में हमारा केंद्र शासित प्रदेश है, अगर मैं लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर की बात करूं दोस्तों, वहां के एलजी की बात करूं तो वर्तमान में दोस्तों राधा कृष्णा माथुर का नाम सुना होगा आपने, राधा कृष्णा माथुर का नाम सुना होगा दोस्तों, याद रखिएगा ये वर्तमान में वहाँ के क्या हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं। और यहीं पर दोस्तों आपने लेह का नाम सुना होगा, ये लेह के अंतर्गत ही दोस्तों आने वाला एक गाँव है जिसका नाम है ग्याससोमा। क्या नाम है दोस्तों? ग्याससोमा, याद रखिएगा। ये ग्याससोमा दोस्तों एक तरह से कह सकते हैं जो ग्या गांव है दोस्तों ये अपने कल्चर के लिए जाना जाता है, ठीक है। और दुनिया के सबसे ऊंचाई पर बसा हुआ दोस्तों यह गांव है जो अपने कल्चर को समेटे हुए, वहां के जो लोग हैं, ठीक है, वो याद रखेगा अपने कल्चर को आज भी लेके चल रहे हैं। हम तो जो है पाश्चात्य सभ्यता की तरफ इस तरह से आ खड़े हुए हैं कि बहुत सारे, जैसे हमारे पहनावे ही देख लीजिए, हमारा पहनावा तो था नहीं कभी, ठीक है, हमारी हेयर स्टाइल की बात करिए, लेकिन आज भी आपको ग्या गाँव में वहाँ के पारंपरिक जो वेशभूषा है, खान पान है, रहन सहन है, या जो कुछ भी हो सब कुछ देखने को मिलेगा। इसीलिए दोस्तों वहाँ पे ये संग्रहालय बनाया जा रहा है, सामुदायिक संग्रहालय बनाया जा रहा है। जेरी हैमलेट की बात करें दोस्तों, तभी इसको जम्मू कश्मीर का पहला दूध गांव घोषित किया गया था। क्या किया गया था? दूध गांव घोषित किया गया था, याद लीजिएगा। बादीपुरा का दोस्तों बयान गांव, यहां पर दोस्तों इसको टीकाकरण के लिए जाना जाता है। दुनिया का मतलब भारत का पहला ऐसा गांव है जहां सबसे पहले 100% टीकाकरण हुआ। और आज का जो सही जवाब है दोस्तों ये ग्या ससोमा गांव है, ठीक है। बाकी तीरी गांव भी दोस्तों भी चर्चा में चल रहा था। क्या कोई बच्चा बता सकता है कि तीरी गांव क्यों चर्चा में चल रहा था? कोई बच्चा जानता है तीरी गांव चर्चा में क्यों चल रहा था? कोई बच्चा जानता तो मुझे कमेंट करके बताएगा, मैंने पढ़ाया था, ठीक है। नहीं बता पाएंगे तो कल मैं बता दूंगा, ठीक है, लेकिन आज नहीं। इसको पढ़ लीजिएगा आप आराम से, और चलिए हम लोग आगे देखते हैं दोस्तों, जो बातें बताएं कुल मिला जुला वही बातें हैं। फिर से एक बार राष्ट्रीय समाचार से जुड़े कुछ अच्छे सवालों पर चर्चा करते हैं। कौन सा गांव है दोस्तों? तो लद्दाख का ये ग्यास ससोमा गांव है। करा ग्रामीण क्षेत्र और महिलाओं के विकास के लिए किसके द्वारा एक नए मंच की शुरुआत किया गया? तो अभी फ्लिपकार्ट फाउंडेशन नाम का एक नया मंच आया है जो कि ग्रामीण क्षेत्रों के विकास के लिए और महिलाओं के विकास के लिए लाया गया। हाल ही में भारत ने किस देश के साथ आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौता किया? एक तरह से दोस्तों फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जिसे आप कह सकते हैं, ये ऑस्ट्रेलिया के साथ भारत ने किया है। हाल ही में चर्चा मेरा वर्डिका क्या है दोस्तों, स्याही निर्माण कंपनी है जो आरबीआई के लिए स्याही निर्माण करती है। हाल ही में भारत और किस देश के मध्य रेलगाड़ी चलाई गई? तो भारत के अंदर बिहार के जयनगर रेलवे स्टेशन से नेपाल के कुर्था रेलवे स्टेशन के बीच साढ़े पैंतीस किलोमीटर की दूरी है दोस्तों, और इसी बीच में रेलगाड़ी चलाई गई है। हाल ही में किन राज्यों ने सीमा विवाद के समाधान के लिए ऐतिहासिक समझौते पर हस्ताक्षर किया? इस दौरान हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी मौजूद थे और बात हो रही है असम और मेघालय राज्य की, ठीक है, तो इसे भी याद रखेगा। डब्ल्यू एच ओ और भारत सरकार ने किस स्थान पर पारंपरिक चिकित्सा के लिए वैश्विक केंद्र बनाने का निर्णय रखा है? तो याद रखेगा गुजरात के जामनगर में यह वैश्विक केंद्र बनाया जा रहा है। हाल ही में मोदी जी ने कहां पर राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय की आधारशिला रखी? तो ये गांधीनगर में रखा गया और गांधीनगर में इस बार दोस्तों डिफेंस एक्सपो का भी आयोजन किया गया, वो भी याद रखेगा 2022 में। W H O global centre for traditional medicine का स्थापना कहां किया गया? वही जामनगर है दोस्तों, इसे आप ध्यान रखेंगे। तो ये राष्ट्रीय समाचार से जुड़े दोस्तों अच्छे सवाल हैं, ध्यान रखेगा। बाकी दोस्तों अगर मैं बात करूं इन किताबों की, अच्छा बहुत सारे बच्चे प्राइस को लेकर बड़ा कंफ्यूजन में हैं। अरे मैं बताऊं भाई, ये लेखपाल की जो किताब है ना, इसका प्राइस है दोस्तों चार सौ रुपए। कितना प्राइस है? अब आप बताइए कि क्या चार सौ रुपए में क्या मैंने बहुत ज्यादा प्राइस रखा है क्या? मुझे नहीं लगता कि चार सौ रुपए आपके लिए बहुत ज्यादा अमाउंट है। अच्छा, जिन बच्चों को लग रहा है कि सर चार सौ रुपए ज्यादा अमाउंट, एक बात बताओ, चार सौ रुपए में आपको चार किताब दी जा रही है, पहली बात, ठीक है। 25 नंबर का आपका लेखपाल में ग्रामीण विकास से आता है सवाल, ये किताब है, हिंदी की किताब है, सामान्य ज्ञान की किताब है और सामान्य गणित किताब है। चार सौ रुपए में चार किताब, वो भी अलग से कोई शिपिंग चार्ज आपसे नहीं लिया जा रहा, कोई जो है खरीदने का चार्ज आपसे नहीं लिया जा रहा। आप भारत के अंदर कहीं भी किसी भी राज्य में हो, ठीक है, आपको ये किताबें निःशुल्क पहुंचाई जा रही है। ऐसा नहीं कि आप हमारे 100, 200, 500 किलोमीटर करीब होंगे तभी हम किताब पहुंचाएंगे। आप किसी भी कोने से अगर इन किताबों को ऑर्डर करते हैं तो ये दोस्तों किताबें आपको पहुंचाई जाएंगी। और सबसे अच्छी बात है दोस्तों, ट्रैकिंग आईडी भी दिया जा रहा है। आप किताबों को ट्रैक करिए ना, क्या दिक्कत है? आप और किसी वेबसाइट पर जाके किताबों को ऑर्डर करिए, कोई ट्रैकिंग आईडी नहीं देता है, ठीक है, कोई ट्रैकिंग आईडी नहीं देता है। STUDY91 दोस्तों एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको ट्रैकिंग आईडी भी प्रोवाइड करता है कि भाई आप अपनी किताबों को ट्रैक करके देख पाइए कि हाँ STUDY91 से किताब निकली तो पहुंची कहां है, कब हमारे यहां तक पहुंचने वाली है, ठीक है, ये बड़ी बात है दोस्तों। और ये ऊपर की किताब पे दोस्तों बाई वन गेट वन है, यानी एक किताब पे एक किताब आपको निःशुल्क रूप से दिया जा रहा है। किताब दोस्तों कितने का है, ये आपको पड़ रहा है दोस्तों 199 की किताब है, याद रखेगा, ठीक है। तो ये अपने अब आपको लगेगा कि नहीं सर दो किताब तो दो सौ रुपए का होगा, बट ऐसा नहीं है। ये किताबें दोस्तों थोड़ी पतली हैं और उनकी अपेक्षाकृत ये किताबें दोगुनी मोटी है। जी हाँ, ये किताब दोगुनी मोटी है। और ये जो फ्री वाली किताब है ना, ये भी दोस्तों 48 पेज की है। कितनी है?
48 पेज की किताब है, ठीक है। तो 48 पेज भी आपके लिए कम नहीं होता। 48 पेज की किताब हम निःशुल्क दे रहे हैं, ठीक है, निःशुल्क दे रहे हैं, जबकि ऐसा नहीं कि इसका खर्च नहीं है। और इस किताब को भी दोस्तों आपसे कोई डिलीवरी चार्ज नहीं लिया जा रहा है, ठीक है। तो अब मुझे नहीं लगता कि नहीं यार कि आपको बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत है और आप मार्केट से किताबें परचेज करते रहे हैं, आपको अच्छी तरह पता है कि किताबों का रेट क्या है, कैसे क्या है, मुझे बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करना। हाँ, अगर आपको पसंद आया तो आप ले सकते हैं, बाकी हमारे हेल्पलाइन नंबर है, कोई तरह की समस्या है, कोई दिक्कत है तो आप कॉल करिए, संपर्क करिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं दोस्तों अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय हिंद, जय Bharat। Thank you, thank you so much.